सामाजिक सुरक्षा पेंशन का लाभ लेने वाले पेंशन लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। आपको बता दें कि चाहे आप बुजुर्ग पेंशन हो, divyang pension हो या फिर vidhwa pension का लाभ लेते हो, अब सरकार पेंशन में बढ़ोतरी करने जा रही है। यह पेंशन अब लाभार्थियों को बढ़ाकर दी जाएगी। पंद्रह सौ रुपये, तीन हजार रुपये और पैंतालीस सौ रुपये लाभार्थियों को दिए जाएंगे। यह पेंशन किन लाभार्थियों को कितनी पेंशन दी जाएगी उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। सरकार अब बुजुर्ग लाभार्थियों को कितनी पेंशन देगी, दिव्यांगों को कितनी पेंशन देगी और विधवा महिलाओं को कितनी पेंशन मिलने वाली है, तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। लेकिन आपसे हम निवेदन करते हैं कि आप अपनी पेंशन का नाम कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखेगा, क्योंकि दोस्तों तीनों ही पेंशन सरकार की तरफ से अलग-अलग विभाग द्वारा ट्रांसफर की जाती है। यानी कि बुजुर्ग पेंशन सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत ट्रांसफर की जाती है, वहीं divyang pension दिव्यांगजन विभाग की तरफ से जारी की जाती है और vidhwa pension महिला सशक्तिकरण विभाग की तरफ से जारी की जाती है। अब तीनों ही विभागों द्वारा पेंशन में बढ़ोतरी की जाएगी। तो किस विभाग में कितनी पेंशन बढ़ोतरी की जाएगी, यानी कि किन पेंशन लाभार्थियों को कितनी पेंशन बढ़कर मिलने वाली है, उसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। इसलिए आप अपनी पेंशन का नाम कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। बस आप हमारे साथ अंत तक बन रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना का लाभ लेने वाले पेंशन लाभार्थियों के लिए सरकार की तरफ से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। अब पेंशन लाभार्थियों को तीन हजार रुपये से बढ़ाकर चार हजार पाँच सौ रुपये पेंशन दी जाएगी। जी हां, अभी हाल ही में जो पेंशन मिल रही है अब वह बढ़ाकर सरकार पेंशन को जारी करेगी। हालांकि काफ़ी ऐसे पेंशन लाभार्थी भी हैं जिन्हें सरकार डबल पेंशन भी जारी कर सकती है, यानी कि छह हजार रुपये से लेकर नौ हजार रुपये भी काफ़ी पेंशन लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में सरकार ट्रांसफर कर सकती है। दोस्तों, हमने आपको कई बार ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर लाइव प्रूफ के साथ दिखाया है कि किन पेंशन लाभार्थियों को कितनी पेंशन बढ़ाकर दी गई है। लिस्ट में दोस्तों आपके नाम भी बताए हैं और आपको यह भी बताया कि आप कैसे अपनी पेंशन को देख सकते हैं कि आपके अकाउंट में कितनी पेंशन जारी की गई है। अब दोस्तों एक बार फिर से बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि सरकार फिर से पेंशन में बढ़ोतरी करने जा रही है।
दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यह पेंशन सरकार 11 लाख से अधिक पेंशन लाभार्थियों को बढ़ाकर पेंशन दे सकती है। यानी कि केवल जो यह लाभ मिलने वाला है अभी 11 लाख पेंशन लाभार्थियों को बढ़ाकर पेंशन का लाभ दिया जाएगा। वैसे दोस्तों, सभी पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन को लेकर इंतजार करते रहते हैं कि सरकार कब पेंशन में बढ़ोतरी करेगी। चाहे आपका जो भी राज्य हो, आप भी अपनी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर इंतजार कर रहे होंगे और साथ ही साथ पेंशन आने का इंतजार कर रहे होंगे कि सरकार कब पेंशन को जारी करेगी, कब पेंशन हमारे बैंक अकाउंट में आएगी। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि अब पेंशन आने की भी टेंशन खत्म और पेंशन बढ़ोतरी को लेकर भी टेंशन खत्म होने जा रही है, क्योंकि सरकार द्वारा अब जो फैसला है वह लिया जाएगा कि पेंशन लाभार्थियों को कितनी बढ़ाकर पेंशन देनी है और कब उनके अकाउंट में पेंशन का पैसा जारी करना है। लेकिन दोस्तों, अगर आप अपात्र पेंशन लाभार्थी हैं तो ध्यान रहे कि ऐसे व्यक्तियों को अब सरकार पेंशन का पैसा जारी नहीं करेगी। तो इसलिए आप अपात्र नहीं होने चाहिए, आप सही पेंशन लाभार्थी होने चाहिए, जो पेंशन की आवश्यकता रखते हो उन्हीं लाभार्थियों को अब सरकार पेंशन देने जा रही है। दोस्तों, सरकार पेंशन में कब बढ़ोतरी करेगी उसके बारे में बताएंगे, लेकिन मिली जानकारी के अनुसार यह इंतजार अब जल्द ही समाप्त होने जा रहा है। अब दोस्तों, यह पेंशन किन पेंशन लाभार्थियों को मिलने जा रही है, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। देखिए, यूपी में शीघ्र ही दिव्यांगों को मिलने वाली एक हजार रुपये पेंशन बढ़ाकर एक हजार पाँच सौ रुपये की जाएगी। यानी कि वर्तमान में दिव्यांग व्यक्तियों को जो पेंशन मिल रही है उत्तर प्रदेश में, वह एक हजार रुपये प्रति माह दी जा रही है। अब इसमें पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी सरकार करने जा रही है, इनकी यह बढ़कर एक हजार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। इसके लिए दिव्यांगजन विभाग, जैसे कि हमने आपको बताया है कि दिव्यांगों को भी अलग विभाग से पेंशन दी जाती है, दिव्यांग जन विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है। इसका फायदा प्रदेश के 11 लाख से ज़्यादा दिव्यांगों को मिलेगा। यानी कि जो पंद्रह सौ रुपये सरकार पेंशन हर महीने पेंशन लाभार्थियों को देगी, उसका लाभ 11 लाख दिव्यांगों को ही दिया जाएगा। इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि आप अपनी पेंशन का नाम कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखेगा, आप कौन सी पेंशन का लाभ ले रहे हैं, आप वृद्धावस्था पेंशन का लाभ ले रहे हैं या फिर आप दिव्यांग का दिव्यांग पेंशन का लाभ ले रहे हैं या फिर आप vidhwa pension का लाभ ले रहे हैं। जो भी आपकी पेंशन है आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएगा, ताकि हम आपको बता सकें कि आपको कब पेंशन बढ़ाकर दी जाएगी या फिर कब आपकी पेंशन में बढ़ोतरी हो सकती है।
साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि प्रदेश के पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांगजन कल्याण मंत्री नरेंद्र कश्यप ने बताया है कि pension बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। अब उत्तर प्रदेश में फिर से योगी सरकार बढ़ोतरी करने जा रही है। इसके अलावा भी सरकार ने दिव्यांगजनों के कल्याण के लिए अनेक कदम उठाए हैं। देखिए, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में ग्यारह लाख छब्बीस हजार दिव्यांगों को एक हजार रुपये प्रति माह फिलहाल pension दी जा रही है। अगर बात करें वर्ष 2017 की, तो वर्ष 2017 से अब तक दोस्तों 25 लाख, जी हाँ 25 लाख, गलती के लिए माफी चाहेंगे, दो लाख पचास हजार छः सौ अठहत्तर pension लाभार्थी जो हैं वे दिव्यांगजन विभाग में शामिल हो चुके हैं, यानी कि उनकी pension बना दी गई है। 2017 से अब तक करीब दोस्तों ढाई लाख pension लाभार्थियों की pension नई बन चुकी है। अगर आप एक दिव्यांग हैं और आपकी दिव्यांगता 40% है तो आप pension के पात्र हैं, आप pension का लाभ ले सकते हैं, आप pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो वृद्धावस्था pension लेते हैं, divyang pension से हटकर vidhwa pension लेते हैं, यानी कि divyang pension में तो बढ़ोतरी हो नहीं जा रही है, बल्कि दोस्तों जो अदर pension है जैसे कि आपकी वृद्धावस्था pension है और vidhwa pension है, इन pension में भी सरकार बहुत ही जल्द बढ़ोतरी को लेकर फैसला ले सकती है। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आपको अब तक pension का लाभ नहीं मिला है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने ज़िले का नाम और pension का नाम दोनों ही लिखिएगा। इससे अलग अगर आप pension से जुड़ा हुआ आपका कोई भी सवाल तो वह भी कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आप आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब जाते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।